कक्षा तीन की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का उननीसवा पाठ हमारे साथ ही जानवर टक की आवाज सुनकर कक्षा में बैठे सभी बच्चे चौक गए आवाज छत पर लगे पंखे से आई थी कल्याने चिल्लाई देखो देखो उस कोनी में देखो चिडिया पंखे से कट गई पीटर जट से उठा और चिडिया को उठा लाया चिडिया तड़प रही थी नवजोत और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पाने ले आई पीटर ने चिडिया को प्यार से सहलाया पानी की कटोरी चिडिया की चोंच के पास लगाई चिडिया ने थोड़ा पानी पिया पानी पीकर वह धीरे धीरे अपने पंक फरपढाने लगी नवजोत ने सभी बच्चों को पीछे हटने के लिए कहा उन्होंने देखा कि चिडिया धीरे धीरे उड़ने की कोशिश कर रही है तभी फर्र की आवास के साथ चिडिया बाहर उड़ गई अगले दिन बच्चों ने देखा एक चिडिया कम्रे में चक्कर लगा रही है बच्चों ने यह पहचानने की कोशिश की कि क्या वह पिछले दिन वाली चिडिया थी उन्हें लगा कि वही है उन्होंने जल्दी से पंखा बंद कर दिया और ताली बजाने लगे वाक्यों को सही करम में डालो पहला वाक्य पीटर ने चिडिया को प्यार से सहलाया दूसरा वाक्य बच्चों ने देखा एक चिडिया उनकी कक्षा में चक्कर लगा रही है तीसरा वाक्य नवजोद और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पानी ले आए चौथा वाक्य फुर्र की अवास के साथ चिडिया कक्षा से बाहर उड़ गई पांचवा वाक्य चिडिया पंखे से कट गई इन वाक्यों को सही क्रम में लिखो शंकर बहुत खुश था उसकी घर की आंगर में बिल्ली ने चार बच्चे जो दिये थे वह अपना खाली समय वहीं बिताने लगा एक सुभा बिल्ली के रोने की अवास से उसकी नीद खुली बोलो बिल्ली कैसे रोती है? मियाव, मियाव वह भागा आंगन की ओर देखा तो बिल्ली अपने तीन बच्चों को साथ चिपका कर रो रही थी एक बच्चा गायाप था बाहर जाकर देखा तो मालिनी बिल्ली के बच्चे को सहला रही थी शंकर ने मालिनी को घर के आंगन में बुलाया मालिनी ने बिल्ली को रोते हुई देखा सूचू मालिनी ने क्या किया होगा भोली मीनो की गाय है मीनू रोज सुभा भोली को मैदान में चराने ले जाती है एक दिन तेजी से आते स्कूटर से भोली के पाउ में चोट लग गई चोट से खून निकल रहा था तब मीनू की घर के लोग क्या करेंगे चन्दू धोबी अपने गधे का बहुत ध्यान रखता है गधा भी तो उसके बहुत सारे काम करता है चित्रों को देखो और बताओ चन्दू अपने गधे के लिए क्या क्या करता है एक चित्र में चन्दू अपने गधे को नहला रहा है दूसरे चित्र में चन्दू अपने गधे को खाना खिला रहा है तीसरे चितर में चंदू अपने गधे को पानी पिला रहा है आखरी चितर में चंदू अपने गधे को माला पहना रहा है क्या तुम्हारे घर या पडोस में किसी के यहां कोई पालतु जनवर है? कौन सा? क्या तुम उसे किसी प्यार के नाम से पुकारते हो? किस नाम से तुम क्या करते हो जब तुम्हारे पालतु जानवर को भूख लगती है गर्मी या ठंड लगती है कोई परेशान करता है या चोट लगती है हम कुछ जानवरों को पालते है उनकी देख भाल भी करते है तालिका बनाओ यहां कुछ जानवरों के नाम दिये है तालिका को पूरा करो आपको बताना है इस जानवर को क्यों पालते है रिक्तिस्थान भरो और तालिका को पूरा करो जानवर का नाम कुट्ता इन्हे क्यों पालते हैं? रिक्तिस्थान जानवर का नाम रिक्तिस्थान इन्हे क्यों पालते हैं? दूद देती है जानवर का नाम रिक्तिस्थान इन्हे क्यों पालते हैं? गाड़ी खीचता है जानवर का नाम बैल इन्ही क्यों पालते हैं? रिक्तिस्थान जानवर का नाम मुर्गी इसी क्यों पालते हैं? रिक्तिस्थान जानवर का नाम मचली इसी क्यों पालते हैं? रिक्तिस्थान जानवर का नाम रिक्तिस्थान इसे क्यों पालते हैं प्यारा या प्यारी लगती है जानवर का नाम मधुमक्खी इसे क्यों पालते हैं रिक्तिस्थान पक्षियों का प्याव मिट्टी का एक चोड़े मुगा बरतन लो बर्तन को रसी से बांद कर लटकाओ अब उस बर्तन में पानी डाल कर उसे किसी पेड़ की शाखा पर या घर के बाहर किजी खूंटी पर टांग दो उसमें रोज पानी भरो देखो पानी पीने के लिए कौन-कौन से पक्षी वहां आते हैं पानी की जरूरत हमें भी है और जानवरों को भी ऐसी ही कुछ और चीज़े हैं जिने हम और जानवर दोनों इस्तेमाल करते हैं ऐसे किनी तीन चीज़ों के नाम लिखो तुमने शायद भोजन भी अपनी सूची में शामिल किया होगा तुम जानते ही हो हमारा भोजन कितनी अलग-अलग तरह का है इसी तरह जानवरों का भोजन भी अलग-अलग तरह का होता है क्या तुमने कभी किसी जानवर को कुछ खिलाया है? किसी और को कुछ खिलाते हुए देखा है? ये दिहां तो तालिका में लिखो तालिका में लिखो किस जानवर को खिलाया और क्या खिलाया तुम इन जानवरों को खाना क्यों खिलाते हो किस जानवर को सबसे ज्याता खाना बच्चों ने खिलाया है उसी क्या क्या खिलाया देखो, क्या तुम्हारी तालिका में इनके भी नाम है? पता करो, ये क्या खाते हैं? चूहा कौकरोच छुचूंदर मकडी छिपकली कववा गिलहरी बंदर और सूवर सोचो, क्या कभी किसी जानवर ने तुम्हारी मर्जी के बिना तुम्हारा खाना खाया है? कैसे? यहां कुछ जानवरों के नाम और कुछ खाने की चीजों के नाम दिये गए हैं कौन क्या खाता है? उसे आपस में मिलाओ जैसे बकरी को मिलाओ घास पूस से और रोटी फल सबजी से अब सुनो नाम चिडिया चिपकली चूह मनुष्य तालिका में जानवरों के नाम लिखो ऐसे जानवर जिन्हें तुमने चूआ है ऐसे जानवर जिन्हें तुमने चूआ नहीं हैं पर चूँ सकते हो ऐसे जानवर जिन्हें तुम चूँ नहीं सकते कुछ जानवरों को हम चूँ सकते हैं ये अधिकतर हमारे घरों में और हमारे आसपास रहते हैं इन में से कुछ हमारी मदद करते हैं कुछ जानवरों के पास हम नहीं जाते डर लगता है कहीं काट ना ले नुकसान न पहुँचाएं यहाँ खाही न जाएं रानी का बाग यहाँ चित्र कथा दी गई है चित्र एक रानी के बाग से माली आम के टोकरे लाएं है चित्र दो रानी कहती है इतने सारे आम बहुत खूब चित्र तीन में माली कहता है महरानी जी अगर पक्षी न खाते तो आम इनसे दुगने होते रानी कहती है क्या कहा पक्षी आम खा गए तुमने पक्षियों को बाग में आने क्यों दिया माली बोला गलती हो गई महरानी जी अब किसी पक्षी को नहीं आने देंगे अब अगले साल का चित्र है माली बहुत कम आम लाया है रानी ने कहा पहले से भी कम आम पक्षियों को बाग में आने से रोका क्यों नहीं माली बोला रोका था महरानी जी एक भी पक्षी नहीं आने दिया पर इस बार तो फलों को कीड़े लग गए चित्र आठ पक्षी होते तो कीड़ों को खा लेते और इतने फल खराब नहीं होते झाल